जी हाँ, सभी को नमस्कार। नासुला नॉलेज यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मॉर्निंग धूपबत्ती वाली बस 40 क्लास और हरियाणा जी के खल्लास। दोस्तों, मॉर्निंग धूपबत्ती के आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे सुपर 159 क्वेश्चनों की सीरीज, जिसमें सबसे पहले हरियाणा पुलिस से संबंधित महत्वपूर्ण 44 क्वेश्चन, हरियाणवी फिल्म जगत से महत्वपूर्ण 44 क्वेश्चन और 71 क्वेश्चनों की सीरीज लेकर आ रहे हैं हरियाणा से संबंधित प्रमुख व्यक्तियों के बारे में। ओके, तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हरियाणा पुलिस से संबंधित क्वेश्चन। और मुझे आशा है कि ये जो 44 क्वेश्चन आ रहे हैं इनमें से ऐसे 8-10 क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे जो शायद आपने पहले ना सुने हो। ओके, क्वेश्चन नंबर 1, हरियाणा पुलिस का गठन कब हुआ था? 1 नवंबर 1966 को। कब हुआ? 1 नवंबर 1966 को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2, हरियाणा पुलिस की एब्रिविएशन क्या है? यानी कि हरियाणा पुलिस में लगने वाला जवान अपने कंधे पर जो टाइटल लगाता है, लिखा हुआ होता है पीतल से, वो क्या लिखा हुआ होता है? एचपी, यानी कि हरियाणा पुलिस। क्वेश्चन नंबर 3, हरियाणा पुलिस का मोटो क्या है? सेवा, सुरक्षा और सहयोग। देखिए दोस्तों, हरियाणा मुस्कान जो बुक है ऑलरेडी आपके पास आ गई होगी, नहीं आई है तो मार्केट में अवेलेबल है और उसी के अंदर से ही पूरा हम आपको पढ़ाते हैं। क्यों पढ़ाते हैं उसी के अंदर से? ताकि आपको पीडीएफ की जरूरत ना पड़े, जो बुक में है वही पढ़ाया जा रहा है। इससे आपका रिवाइज भी हो जाएगा। बुक के अंदर से पढ़ लीजिए, वीडियो को ऑडियो के तौर पे सुन लीजिए। मैंने क्वेश्चन बोला, आपने आंसर दे दिया। अगर आप आंसर नहीं दे पाते हैं तो आंसर तो मैं बता ही रहा हूँ। ओके, तो इससे रिवाइज भी हो जाएगा। Question number 4, Haryana armoured police में कितनी बटालियन है? 3 है दोस्तों, मधुबन, हिसार और Ambala. Question number 5, Haryana police department किसके अंतर्गत आता है? यह आता है दोस्तों डिपार्टमेंट ऑफ होम अफेयर्स, यानी कि गृह मंत्रालय। Department of home affairs, government of Haryana, Haryana सरकार का गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट, हरियाणा पुलिस में कितने वायरलेस एंटीना केंद्र है? 3 है दोस्तों, तोशाम, ताकड़ी और सहारन। क्वेश्चन नंबर 7, हरियाणा में कितने पुलिस जिले हैं? 24। हरियाणा में कितने पुलिस जिले हैं? 24, जिसमें से 22 तो जिले हैं हमारे और दो कौन-कौन से हैं? हम, हांसी और मानेसर। आपको ऑलरेडी मैंने पहले नंबर, दूसरे नंबर वीडियो में आपको ये ट्रिक के साथ बताया था, हम, हांसी और मानेसर, यानी कि हम वो हैं जो कि जिला ना होते हुए भी पुलिस जिला हैं। हम कौन-कौन? हांसी और मानेसर। और दो तो ये हो गए और 22 जिले हो गए, टोटल कितने हो गए? 24 पुलिस जिले। लेकिन क्वेश्चन अगर आ जाए हरियाणा में ऐसे कितने पुलिस जिले हैं जो जिला ना होते हुए भी पुलिस जिले हैं, तो आंसर होगा 2। अगर क्वेश्चन आ जाए हरियाणा में कितने पुलिस जिले हैं, तो आंसर होगा 24। ओके, क्वेश्चन नंबर 8, हरियाणा में ऐसे कौन से पुलिस ज़िले हैं जो ज़िले ना, ना होते हुए पुलिस ज़िले हैं? ऑलरेडी आपको बता दिया, हांसी और मानेसर, यानी कि हम। क्वेश्चन नंबर नाइन, हरियाणा में कितनी पुलिस रेंज है? पाँच दोस्तों। कौन कौन सी? हिसार, रोहतक, अंबाला, करनाल और एक है साउथ रेंज, जिसे हम रेवाड़ी रेंज के नाम से भी जानते हैं। कौन कौन सी? Hisar range, Rohtak range, Ambala range, Karnal range और रेवाड़ी रेंज, जिसे हम साउथ रेंज के नाम से भी जानते हैं। Question number ten, Hisar sorry Hisar range के अंतर्गत कौन कौन से जिले आते हैं? हिसार रेंज में दोस्तों हिसार, फतेहाबाद, हांसी, सिरसा और जींद, ये आते हैं पाँच जिले। नेक्स्ट, रोहतक रेंज के अंतर्गत कौन कौन से जिले आते हैं? रोहतक, झज्जर, सोनीपत, चरखी दादरी और भिवानी। रोहतक रेंज में कौन से आते हैं? रोहतक, झज्जर, सोनीपत, चरखी दादरी और भिवानी, ये आते हैं दोस्तों रोहतक पुलिस रेंज में। नेक्स्ट है अंबाला रेंज। अंबाला रेंज में दोस्तों अंबाला, यमुनानगर और कुरुक्षेत्र। अंबाला, यमुनानगर और कुरुक्षेत्र। अरे भाई इसके ऊपर पंचकुला था, उसको शामिल क्यों नहीं किया? Very good question. पंचकुला तो अंबाला और यमुनानगर के ऊपर है, कुरुक्षेत्र के ऊपर है, फिर उसको शामिल क्यों नहीं किया अंबाला रेंज में? बताइए जरा। क्योंकि हरियाणा के अंदर ये जो पांच पुलिस रेंज है इनमें 19 जिलों को कवर किया गया है और तीन जिले ऐसे हैं जिन्हें हरियाणा पुलिस कमिश्नरी में शामिल किया गया है। Okay, question number thirteen, Karnal range के अंतर्गत कौन कौन से जिले आते हैं? करनाल, पानीपत और Kaithal. Question number fourteen, south range या कहें रेवाड़ी रेंज में कौन कौन से जिले आते हैं? रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, पलवल और नूंह यानी कि मेवात। और दोस्तों हरियाणा में कितनी पुलिस कमिश्नरी है? मैं अभी आपको पुलिस कमिश्नरी की चर्चा की थी ना, जीपीएफ यानी कि गुरुग्राम, पंचकुला और फरीदाबाद, यानी कि फरीदाबाद, पंचकुला और गुरुग्राम। ये देखिए ये तीन हैं जो कि आपकी इन पुलिस रेंज में शामिल नहीं है। कहीं इनका नाम आया था? नहीं आया, क्योंकि ये क्या है? पुलिस कमिश्नरी है। हरियाणा में कितनी पुलिस कमिश्नरी है? तीन, जीपीएफ, गुरुग्राम, पंचकुला और फरीदाबाद। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, हरियाणा में कितने तरह के महिला पुलिस थाने हैं? दोस्तों तरह पूछा है, दो प्रकार के। हरियाणा में दो प्रकार के महिला पुलिस थाने हैं। कौन कौन से? एक तो है नॉर्मल महिला पुलिस थाने और दूसरे हैं दोस्तों पिंक यानी कि गुलाबी महिला पुलिस थाने। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह, महिला पुलिस थानों की स्थापना कब हुई? 28 अगस्त 2015 को। महिला पुलिस थानों की स्थापना कब हुई? 28 अगस्त 2015 को पहला महिला पुलिस थाना स्थापित किया गया। क्वेश्चन नंबर 18, हरियाणा का पहला महिला पुलिस थाना कहाँ खोला गया? अरे भाई पंचकुला में, मनसा देवी कॉम्प्लेक्स में। पंचकुला मनसा देवी कॉम्प्लेक्स के अंदर। क्वेश्चन नंबर 19, जिस दिन पहला महिला पुलिस थाना खोला गया उस दिन कौन सा त्यौहार था दोस्तों? रक्षाबंधन का। किसका? रक्षाबंधन का त्यौहार था। क्वेश्चन नंबर 20, पिंक महिला पुलिस थानों की स्थापना कहाँ की गई? दोस्तों ये हुई पंचकुला के सेक्टर 5 में, पंचकुला के सेक्टर 5 में। क्वेश्चन नंबर 21, हरियाणा में पुलिस, हरियाणा में पुरुष पुलिस स्टेशनों की संख्या कितनी है? दोस्तों नया क्वेश्चन है आपके लिए। 289, 289 पुलिस स्टेशन है किसके? पुरुषों के। और महिलाओं के कितने हैं? 34। क्वेश्चन नंबर 22, हरियाणा में पुलिस ट्रेनिंग सेंटर कहाँ कहाँ है? दोस्तों 4 है, जिनमें से एक महिलाओं का है और 3 अन्य पुरुषों के। 4 कौन कौन से? एक तो है सुनारिया रोहतक में, दूसरा है मधुबन करनाल में, तीसरा है भौंडसी गुरुग्राम में, और चौथा है दोस्तों हिसार में। हो गए 4। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, हरियाणा में पहला साइबर पुलिस स्टेशन कहाँ खोला गया? गुरुग्राम में। कब? मार्च 2018 में। हरियाणा में पहला साइबर पुलिस स्टेशन कहाँ खोला गया? गुरुग्राम में, मार्च 2018 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, हरियाणा में स्मार्ट पुलिस स्टेशन कौन कौन से हैं? 3 है दोस्तों, जो कि हमारी पुलिस कमिश्नरी भी है, वो स्मार्ट पुलिस स्टेशन भी है। कौन कौन से? जीपीएफ गुरुग्राम, पंचकुला और फरीदाबाद, ये स्मार्ट पुलिस स्टेशन भी है और पुलिस कमिश्नरी भी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, हरियाणा में पुलिस मित्र की शुरुआत कब हुई? 1 नवंबर 2017 को पुलिस मित्र की शुरुआत हुई। कब हुई? 1 नवंबर 2017 को। क्वेश्चन नंबर 26, पहला महिला पुलिस ट्रेनिंग सेंटर कहाँ खोला गया? अभी बताया था आपको, हरियाणा का एकमात्र पुलिस ट्रेन, महिला पुलिस ट्रेनिंग सेंटर कौन सा है? हिसार। पहला कहाँ खोला गया? हिसार में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27, मधुबन पुलिस ट्रेनिंग सेंटर को किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? इसे जाना जाता है पुलिस ट्रेनिंग स्कूल के नाम से। क्या? पुलिस ट्रेनिंग स्कूल के नाम से जाना जाता है मधुबन पुलिस ट्रेनिंग सेंटर को, पुलिस ट्रेनिंग स्कूल के नाम से। Okay, next, Madhuban police training centre की स्थापना कब हुई? 14 मई 1973 को मधुबन पुलिस ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना हुई।
क्वेश्चन नंबर उनतीस, मधुबन पुलिस ट्रेनिंग स्कूल को कब मधुबन पुलिस ट्रेनिंग सेंटर बनाया गया? दोस्तों मधुबन पुलिस ट्रेनिंग सेंटर कब बनाया गया इसको? 9 जनवरी 1976 को। कब बनाया गया? 9 जनवरी 1976 को। पहले क्या था? पुलिस ट्रेनिंग स्कूल था, स्कूल से इसे सेंटर बना दिया गया। ओके, स्थापना कब हुई थी? 14 मई 1973 को। सेंटर कब बनाया गया? 1976 में, यानी कि 9 जनवरी 1976 को। क्वेश्चन नंबर 30, आपराधिक तत्वों को रोकने के लिए हरियाणा में कौन सी पॉलिसी शुरू की गई है? दोस्तों जीरो टॉलरेंस पॉलिसी, यानी कि बाई टॉलरेंस माने सहन करना, जीरो माने जीरो, पॉलिसी माने नीति, यानी कि पॉलिसी, यानी कि बिल्कुल भी सहन नहीं किया जाएगा, जीरो टॉलरेंस पॉलिसी। आपराधिक तत्वों को रोकने के लिए कौन सी पॉलिसी तैयार की गई है? Zero tolerance policy. दोस्तों ये है आपका अपना यूट्यूब चैनल नासुना नॉलेज। आशा है कि आपको वीडियो पसंद आ रहे होंगे, तो दोस्तों में पक्का शेयर करें। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपकी अपनी पुस्तक हरियाणा मुस्कान, गारंटी मेरी है कि इस तरह की बुक आज तक तो आपने देखी नहीं होगी, इतने ज़बरदस्त पॉइंट्स के साथ और इतने ज़बरदस्त क्वेश्चन के साथ। इन फ्यूचर देखोगे कोई और राइटर लिख देगा वो मैं कह नहीं सकता, लेकिन इससे पहले आपने नहीं देखी होगी। तो मैं चाहूँगा कि एक बार आप पुस्तक ज़रूर पढ़ें, आपकी उम्मीदों पर खरा उतरेगी। क्वेश्चन नंबर 31, हरियाणा में महिला पुलिस थानों की संख्या कितनी है? 34। हरियाणा में महिला पुलिस थानों की संख्या कितनी है? 34। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32, हरियाणा में कितने ट्रैफिक पुलिस स्टेशन हैं? 22 है। हरियाणा में ट्रैफिक पुलिस स्टेशन कितने हैं? 22 है। देखिए दोस्तों, जो क्वेश्चन हमने 31 किया है इसको एक बार फिर रिवाइज कर लेते हैं। हरियाणा में महिला पुलिस थानों की संख्या 34। और याद होगा एक क्वेश्चन हमने पहले करवाया था, हरियाणा में पुलिस के जो पुरुष थाने हैं वो कितने हैं, यानी कि हरियाणा में पुरुष पुलिस थानों की संख्या कितनी है। अभी किया था ना जस्ट क्वेश्चन ऊपर एक आया था 289, 289 पुरुष के और 34 महिलाओं के। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33, हरियाणा में कितने जीआरपी स्टेशन है दोस्तों? जीआरपी स्टेशन है दोस्तों ये 16 है। कितने हैं? 16। नेक्स्ट, हरियाणा पुलिस का प्रथम आईजीपी कौन था? IGP BS Rosa. हरियाणा पुलिस का प्रथम आईजीपी कौन? IGP BS Rosa. Next, Haryana police का प्रथम डीजीपी कौन था? DGP S S Bhatnagar. DGP S S Bhatnagar. और वर्तमान में डीजीपी कौन है? डीजीपी मनोज कुमार जी। कौन है? DGP Manoj Kumar Yadav. Next question number 36, वर्तमान में हरियाणा पुलिस का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? सेक्टर 6 पंचकुला। सेक्टर 6 पंचकुला हरियाणा पुलिस का मुख्यालय है। क्वेश्चन नंबर 37, हरियाणा का प्रथम बाल मित्र पुलिस थाना कौन सा है? प्रथम बाल मित्र पुलिस थाना दोस्तों यह है पलवल का। हरियाणा का प्रथम बाल मित्र पुलिस थाना पलवल। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 38 39, राज्य महिला पुलिस दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों राज्य महिला पुलिस दिवस 16 अगस्त को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 16 अगस्त को मनाया जाता है राज्य महिला पुलिस दिवस। और हरियाणा में पुलिस शहीदी दिवस दोस्तों 21 अक्टूबर को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 39, हरियाणा में पुलिस शहीदी दिवस कब मनाया जाता है? 21 अक्टूबर को। कब? 21 अक्टूबर को। और महिला दिवस 16 अगस्त को, याद रखेंगे। नेक्स्ट, और दोस्तों पहला क्वेश्चन जो हमने किया था, हरियाणा पुलिस की स्थापना कब हुई थी? 1 नवंबर 1966 को। हरियाणा पुलिस की स्थापना 1 नवंबर 1966 को। हरियाणा में महिला राज्य महिला पुलिस दिवस 16 अगस्त को, पुलिस शहीदी दिवस 21 अक्टूबर को। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40, राज्य में ऑपरेशन दुर्गा की शुरुआत कब हुई? 2017 में। 13 अप्रैल 2017 को ऑपरेशन दुर्गा की शुरुआत हुई। क्वेश्चन नंबर 41, सीसीटीवी द्वारा चालान काटने की प्रक्रिया किस जिले से प्रारंभ हुई थी? दोस्तों यमुनानगर से। सीसीटीवी द्वारा चालान काटने की जो प्रक्रिया है वो यमुनानगर से स्टार्ट हुई थी। क्वेश्चन नंबर 42, हरियाणा में ई चालान सेवा किस जिले से शुरू हुई? गुरुग्राम से। ई चालान सेवा किस जिले से शुरू हुई? गुरुग्राम से। क्वेश्चन नंबर 43, हरियाणा पुलिस किस पुलिस एक्ट के तहत स्थापित की गई? 1861। पुलिस एक्ट कौन सा? 1861 के तहत हरियाणा पुलिस को स्थापित किया गया है। और आज का अंतिम क्वेश्चन है हरियाणा पुलिस से संबंधित। हरियाणा पुलिस द्वारा नशा तस्करी की सूचना देने के लिए कौन सा टोल फ्री नंबर जारी किया गया है? दोस्तों यह है one eight zero zero one eight zero one three one four. क्या है? अट्ठारह सौ एक सौ अस्सी तेरह चौदह। यह है टोल फ्री नंबर। नेक्स्ट दोस्तों अभी स्टार्ट होता है हमारा हरियाणा फिल्म जगत। कौन सा? हरियाणा फिल्म जगत। इसके भी महत्वपूर्ण 44 क्वेश्चन आपके सामने आने वाले हैं। हरियाणवी सिनेमा की पहली फिल्म कौन सी थी? धरती। दोस्तों कब आई? 1968 में। हरियाणवी सिनेमा की पहली फिल्म कौन सी थी? धरती। कब आई? 1968 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2, हरियाणवी भाषा की पहली फिल्म कौन सी थी? हरफूल सिंह जाट जुलानी वाला। कब रिलीज हुई? 1970 में। देखिए हरियाणवी सिनेमा की पहली फिल्म है धरती जो कि 1968 में रिलीज हुई है, लेकिन हरियाणवी भाषा की अगर बात करें तो वो है हरफूल सिंह जाट जुलानी वाला फिल्म जो कि 1970 में रिलीज हुई है। ओके, क्वेश्चन नंबर 3, हरियाणवी फिल्म के पहले निर्माता, माता, माता क्या होती है? देवी। ओके, हरियाणवी फिल्म के पहले निर्माता कौन थे? देवी शंकर प्रभाकर। हरियाणवी फिल्म के पहले निर्माता कौन थे? देवी शंकर प्रभाकर। क्वेश्चन नंबर 4, हरियाणवी फिल-, फिल्मों के पहले निर्देशक कौन थे? देखिए हमारे साथ एक आनंद कुमार जी होते थे आर्मी में, बहुत शक करते थे, बहुत ज़्यादा शक करते थे हम पर। आनंद जी बहुत शक करते थे। निर्देशक शक कौन? आनंद, आनंद कुमार जैलदार। आनंद कुमार जैलदार कौन थे? हरियाणवी फिल्मों के पहले निर्देशक। ओके दोस्तों, ट्रिक के तौर पे आपने कैसे याद करना है कर लीजिए। आनंद कुमार भाई साहब बहुत शक करते हैं, मैं इसलिए जानता हूँ क्योंकि मेरे साथ रहते थे आर्मी में। ओके, हवलदार आनंद कुमार जी बहुत शक करते थे, हर बात में शक करते थे, निर्देशक। और माता कौन? देवी होती है, Devi Shankar Prabhakar. Question number five, हरियाणवी फिल्मों की पहली हीरोइन कौन थी दोस्तों? पहली हीरोइन थी उषा शर्मा। उषा शर्मा पहली हीरोइन। नेक्स्ट, उषा शर्मा का संबंध किस जिले से है दोस्तों? हिसार से। उषा शर्मा का संबंध किस जिले से है? हिसार से। क्वेश्चन नंबर सेवन, हरियाणवी फिल्मों के पहले हीरो कौन थे? जगत जाखड़। जगत जाखड़ दोस्तों हरियाणवी फिल्मों के पहले हीरो थे और हीरोइन कौन थी? Usha Sharma. Question number eight, Jagat Jakhar को किस उपनाम से भी जानते हैं? Robin Hood. हरियाणा का रॉबिन हुड किसे कहते हैं भाई? ये क्वेश्चन पूछा गया है। हरियाणा का रॉबिन हुड के नाम से जाना जाता है जगत जाखड़ को। क्वेश्चन नंबर नाइन, जगत जाखड़ का संबंध किस जिले से है दोस्तों? हीरो कहाँ के थे? झज्जर के। और हीरोइन कहाँ की? हिसार की। तो भाई ये जगत जाखड़, जगत जाखड़ जी का संबंध किस जिले से? झज्जर से। और हीरोइन उषा शर्मा का संबंध कहाँ से था? हिसार से। क्वेश्चन नंबर टेन और इलेवन को थोड़ा ध्यान से देखना। हरियाणा की प्रथम सफल फिल्म कौन सी थी? बहुरानी। देखिए प्रथम सफल फिल्म पूछा है, बहुरानी है। उन्नीस सौ तिरासी में रिलीज हुई थी। इसके हीरो थे राकेश बेदी और हीरोइन थी सुमित्रा। ठीक है दोस्तों, प्रथम सफल फिल्म है, बहुत सबसे ज़्यादा सफल नहीं पूछा। और अगला क्वेश्चन आ जाता है, हरियाणा में सबसे ज़्यादा यानी कि सर्वाधिक सफल फिल्म कौन सी हुई है? ये हुई है दोस्तों चंद्रावल। कौन सी हुई है? चंद्रावल। और चंद्रावल फिल्म कब बनी है? उन्नीस सौ चौरासी में। ठीक है, देखिए बहुरानी जो फिल्म आई है वो उन्नीस सौ तिरासी में आई है, जो कि प्रथम सफल फिल्म थी। और जो चंद्रावल है वो उन्नीस सौ चौरासी में आई है, जो कि सर्वाधिक सफल फिल्म रही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह, चंद्रावल फिल्म के हीरो और हीरोइन कौन थे दोस्तों? जगत जाखड़ और उषा शर्मा। जगत जाखड़ और उषा शर्मा ये थे चंद्रावल फिल्म के हीरो। क्वेश्चन नंबर चौदह, बीरा सेरा फिल्म कब बनी थी? उन्नीस सौ तिहत्तर में। बीरा सेरा फिल्म कब बनी थी? उन्नीस सौ तिहत्तर में। हो सकता है किसी पुस्तक में आपको उन्नीस सौ चौहत्तर लिखा हुआ मिल जाए, लेकिन करेक्ट आंसर इज उन्नीस सौ तिहत्तर। सही आंसर क्या है? उन्नीस सौ तिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह, पंद्रह सॉरी, बीरा सोरा फिल्म के निर्देशक कौन थे? अनूप कुमार जी। बीरा सोरा फिल्म के निर्देशक कौन है? अनूप कुमार। और दोस्तों हरियाणवी फिल्मों के पहले निर्देशक कौन बताए थे? Anand Kumar Jaildar. Okay, next question number सोलह, वीर घटोत्कच फिल्म कब बनी थी? 1974 में। वीर घटोत्कच फिल्म कब बनी? 1974 में। क्वेश्चन नंबर 17, वीर घटोत्कच के हीरो का नाम क्या था? दोस्तों मास्टर चंदगी राम, जो कि दो बार हिंद केसरी और भारत केसरी भी रह चुके हैं। कौन? मास्टर चंदगी राम। ये थे वीर घटोत्कच फिल्म के हीरो। क्वेश्चन नंबर 18, राष्ट्रीय पुरस्कार पाने वाली हरियाणा की पहली फिल्म कौन सी है? लाडो, जो कि सन 2000 में बनी थी। कौन सी है? लाडो। राष्ट्रीय पुरस्कार पाने वाली हरियाणवी फिल्म, पहली हरियाणवी फिल्म कौन सी? लाडो। क्वेश्चन नंबर 19, लाडो फिल्म कौन कब बनी थी? दोस्तों ये बनी थी सन 2000 में और इसके निर्माता कौन है? कुमुद चौधरी। कौन है? कुमुद चौधरी। और very important question, question number 20, Haryana की 2019 में निर्मित किस फिल्म को राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? हरियाणा की किस फिल्म को जो कि 2019 में बनी है राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? यह है छोरिया छोरों से कम नहीं होती। छोरिया छोरों से कम नहीं होती, जिसके निर्माता कौन है? निशांत कौशिक है। और किस बैनर तले बनी है दोस्तों? ये बनी है सतीश कौशिक एंटरटेनमेंट बैनर के तले। कौन सी? सतीश कौशिक एंटरटेनमेंट बैनर के तले। ओके, <clears throat> सॉरी। क्वेश्चन नंबर 21, दो राष्ट्रीय पुरस्कार पाने वाली हरियाणा की प्रथम फिल्म कौन सी है? यानी कि ऐसी फिल्म जिसे दो राष्ट्रीय पुरस्कार मिला, वो है पगड़ी दा ओनर, 2014 में बनी थी दोस्तों। लेकिन अगर पूछ लिया जाए हरियाणा की पहली फिल्म जिसे राष्ट्रीय पुरस्कार मिला वो है लाडो, उसे एक ही मिला था, लेकिन पगड़ी दा ओनर को दो मिले हैं। लाडो सन 2000 में बनी थी और पगड़ी दा ओनर 2014 में बनी है। ओके भाइयों, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, पगड़ी दा ओनर के निर्देशक कौन है? राजीव भाटिया। और अभिनेत्री दोस्तों बलजीत कौर। राजीव भाटिया पगड़ी दा ओनर के निर्देशक। क्वेश्चन नंबर 23, फिल्म चंद्रावल 2 कब बनी? सन 2012 में। फिल्म चंद्रावल 2 कब बनी? सन 2012 में। क्वेश्चन नंबर 24, फिल्म चंद्रावल 2 के निर्देशक कौन है? निशिकांत प्रभाकर। कौन है? निशिकांत प्रभाकर है फिल्म चंद्रावल 2 के निर्देशक। क्वेश्चन नंबर 25, राष्ट्रीय पुरस्कार पाने वाली फिल्म सतरंगी कब बनी थी? दोस्तों फिल्म सतरंगी, इसे भी राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है, जो कि संदीप शर्मा के निर्देशन तले बनी है। ये कब बनी है? 2015 में। क्वेश्चन नंबर 26, राष्ट्रीय पुरस्कार पाने वाली फिल्म सतरंगी के निर्देशक कौन है? आ गया क्वेश्चन वही, संदीप शर्मा। कौन है? संदीप शर्मा। क्वेश्चन नंबर 27, शहीद ए हरियाणा में सैनिक की बहन की भूमिका किसने निभाई है?
किसने निभाई है? लता मंगेशकर। कहाँ की? हरियाणा की। हरियाणा की लता मंगेशकर मोनिका सोनी ने। शहीद ए हरियाणा में सैनिक की बहन की भूमिका किसने निभाई है? मोनिका सोनी ने। कहाँ की रहने वाली? रेवाड़ी की। कहाँ की रहने वाली? रेवाड़ी की मोनिका सोनी ने। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, हरियाणा की लता मंगेशकर किसे कहा जाता है? आ गया ना भाई क्वेश्चन। तो ये है दोस्तों मोनिका सोनी, इसे हरियाणा की लता मंगेशकर के नाम से जाना जाता है। ओके दोस्तों, ये है कुछ किरदार और किस जगह से संबंध है, ठीक है। तो रोहतक से कौन कौन से किरदार हुए हैं, फरीदाबाद से कौन से हैं, अम्बाला से, यमुनानगर से, ये थोड़ा एक बार जान लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन इस हिसाब से अमूमन पूछे जाते हैं और इनमें से ही कई बार पूछे गए हैं। तो रोहतक से जो हुए हैं दोस्तों, उनमें से कुछ एक हैं। देखिए, पूजा बत्रा अभिनेत्री आप जानते होंगे, मनोज कुमार अभिनय करते हैं यानी कि हीरो, रणदीप हुड्डा हर कोई जानता है अभिनय करता है, सुभाष घई डायरेक्टर प्रोड्यूसर है, जसविंदर नरूला सिंगर है और जेपी कौशिक कौन नहीं जानता संगीतकार। ये रोहतक से संबंध रखते हैं दोस्तों। कहाँ से संबंध रखते हैं? रोहतक से। पूजा बत्रा, मनोज कुमार, रणदीप हुड्डा, सुभाष घई, जसविंदर नरूला, जेपी कौशिक कहाँ से संबंध रखते हैं? रोहतक से। अभी आ जाते हैं फरीदाबाद। फरीदाबाद से देखिए गायक है कौन कौन से? सोनू निगम, ऋचा शर्मा, तुलिका गांगुली, ये तीनों सिंगर है दोस्तों। कौन कौन? सोनू निगम, ऋचा शर्मा, तुलिका गांगुली, ये तीनों गायक है और कहाँ से संबंध रखते हैं? फरीदाबाद से। नेक्स्ट अंबाला। अंबाला से दोस्तों जूही चावला, ओमपुरी उर्फ घासीराम कोतवाल और अमरीश पुरी इनके भाई साहब, ठीक है। जूही चावला, ओमपुरी, परिणीति चोपड़ा, ये अभिनय से संबंध रखते हैं दोस्तों, चारों के चारों। इसके अलावा एक है जोहराबाई जो कि गजल गायिका है। ये क्वेश्चन कितनी ही बार पूछा गया है जोहराबाई वाला। इसके अलावा परिणीति चोपड़ा और जूही चावला का भी पूछा जा चुका है, सोनू निगम का भी पूछा जा चुका है, रणदीप हुड्डा का भी, सुभाष घई का भी पूछा जा चुका है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट आता है यमुनानगर। देखिए यमुनानगर से संबंध रखते हैं सुनील दत्त, वेद गांधी और राज तिलक। इनका संबंध अभिनय से है। कहाँ से है? किससे है? अभिनय से। कौन कौन से? सुनील दत्त जो संजय दत्त के बाप, वेद गांधी, राज तिलक। नेक्स्ट है हिसार। हिसार से देखिए यशपाल शर्मा, मल्लिका सहरावत, हर कोई जानता होगा इसको तो। किसको? यशपाल शर्मा को। यशपाल शर्मा, मल्लिका सहरावत। यशपाल शर्मा ने बहुत ज़बरदस्त अभिनय किया है किसमें? गंगा जल में, ठीक है। इसके अलावा रावड़ी राठौर देखी होगी ना फिल्म अक्षय कुमार की, हाँ जी, उसमें यशपाल शर्मा है अपने कहाँ के? हिसार के। ओके, नेक्स्ट है सिरसा। सिरसा से है सुनील ग्रोवर, कॉमेडी करते हैं कपिल शर्मा के शो में, गब्बर फिल्म में भी देखा होगा जो अक्षय कुमार वाली है, सुनील ग्रोवर। नेक्स्ट है सोनीपत। सोनीपत से है मेघना मलिक, टीवी कलाकार है दोस्तों।
और जींद के के डी एम डी को तो कौन नहीं जानता है, हर कोई जानता है। कुलवीर दिनोदा और मन्नू दीवाना, ये है गायक दोनों के दोनों। नेक्स्ट दोस्तों पानीपत। पानीपत के मोहित अहलावत, सत्यन कूप अभिनय करते हैं और महेंद्रगढ़ के सतीश कौशिक जी, इनको तो हर कोई जानता है। ठीक है, ये थे कुछ कलाकार जो कि जिस जिले से संबंध रखते हैं वो आपको बता दिया गया है। एक दो बार इसको जरूर पक्का पढ़ लेना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। Question number thirty, Jungle Book film में मोगली का किरदार किसने निभाया? नील सेठी ने। नील सेठी ने जंगल बुक फिल्म में मोगली का किरदार नील सेठी ने निभाया है, जो कि एलनाबाद सिरसा के रहने वाले हैं। Next question number thirty one, Haryana film एवं टेलीविजन संस्थान कहाँ पर है? दोस्तों हरियाणा फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान रोहतक में है। कहाँ है भाइयों? रोहतक में है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बत्तीस, हरियाणा में फिल्म लोको सेट कहाँ है? हरियाणा में फिल्म लोको सेट है रेवाड़ी में। पूछा गया क्वेश्चन है कई बार, इकतीस और बत्तीस दोनों पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, पेहवा से विधायक संदीप सिंह पर कौन सी फिल्म बनी है? दोस्तों बहुत ही मोटिवेटेड फिल्म सूरमा। पेहवा से विधायक कौन है? संदीप सिंह। किस खेल से संबंध रखते हैं? हॉकी से। इन पर कौन सी फिल्म बनी है? Soorma. Okay, next question number चौंतीस, बॉक्सर विजेंद्र सिंह ने किस फिल्म में काम किया है? फुगले। बॉक्सर विजेंद्र सिंह ने किस फिल्म में काम किया है? Fugly, F U G L Y. Okay, next question number पैंतीस, हरियाणा में फिल्म में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? हरियाणा में फिल्म में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार दोस्तों पंडित लक्ष्मीचंद पुरस्कार। कौन सा? पंडित लक्ष्मीचंद पुरस्कार। और पंडित लक्ष्मीचंद का संबंध कहाँ से है, किस जिले से है? सोनी, हाँ जी, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो पंडित लक्ष्मीचंद का जो संबंध है वो किस जिले से है? कमेंट बॉक्स में आपके आंसर का इंतजार रहेगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, हरियाणवी फिल्मों के प्रसिद्ध पात्र। देखिए कुछ पात्र हुए हैं जैसे रूंडा खुंडा, काले, अठन्नी और गबरू। इन्होंने किस फिल्म में काम किया थोड़ा आपको बता देते हैं। देखिए रूंडा खुंडा, हम जब छोटे थे ना उसमें ये फिल्म देखी थी चंद्रावल, ठीक है ना। रूंडा और खुंडा बड़े ज़बरदस्त बदमाश थे, अपने गुरु की बहुत ज़्यादा सेवा करते थे। कैसे? बोलते थे एक टांग मेरी है गुरु जी की, एक टांग तेरी है, सेवा कर। वो उसकी टांग को पीटता था पत्थर से, उसकी टांग को पीटता था। बड़ी अच्छी फिल्म है। अठन्नी लाडो बसंती फिल्म में, काले गुलाबो फिल्म में हुआ है, और गबरू हुआ है जर जोरू और ज़मीन में। 1989 में रिलीज हुई थी दोस्तों जर जोरू और ज़मीन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सैंतीस, हरियाणा फिल्म सेल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? दोस्तों हरियाणा फिल्म सेल का जो नाम बदलकर कर दिया गया है हरियाणा फिल्म प्रमोशन बोर्ड। क्या? Haryana film promotion board. Very very important question. Question number अड़तीस, हरियाणा फिल्म सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? मैं बोल रहा था ना महेंद्रगढ़ के सतीश कौशिक जी को कौन नहीं जानता, तो यह है Satish Kaushik ji, Haryana film censor board के वर्तमान में अध्यक्ष। कौन है? सतीश कौशिक जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39, हरियाणा ने पहली बार किस फिल्म फेस्टिवल में हिस्सा लिया था? हरियाणा ने पहली बार जो फिल्म फेस्टिवल में हिस्सा लिया वो था पचासवां आई एफ एफ आई, जो कि नवंबर 2019 में गोवा में आयोजित हुआ था। कहाँ हुआ था? गोवा में आयोजित हुआ था पचासवां। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40, हरियाणा की पहली कहानी कौन सी है? लड़की की बहादुरी। हरियाणा की पहली कहानी कौन सी है? लड़की की बहादुरी। क्वेश्चन नंबर 41, अरविंद केजरीवाल पर कौन सी फिल्म बनी है? अरे किसने बना दी भाई? अरविंद केजरीवाल पर कौन सी फिल्म बनी है? एन इनसिग्निफिकेंट मैन। कौन सी? एन इनसिग्निफिकेंट मैन, ये बनी है अरविंद केजरीवाल पर फिल्म। क्वेश्चन नंबर 42, कैप्टन हवा सिंह पर बनी बायोपिक में हवा सिंह का किरदार किसने निभाया है? दोस्तों कैप्टन हवा सिंह पर जो बायोपिक बनी है उसमें जो कैप्टन हवा सिंह का किरदार निभाया है वो है सूरज पांचोली। कौन है? सूरज पांचोली। क्वेश्चन नंबर 43, हरियाणा में कैमरा म्यूजियम कहाँ है? दोस्तों ये है गुरुग्राम में, कैमरा म्यूजियम गुरुग्राम में। और क्वेश्चन नंबर 44 है, हरियाणा में किस स्थान पर फिल्म सिटी स्थापित की जाएगी? तो हरियाणा में दो जिले जहां पर फिल्म सिटी स्थापित की जाएगी, गुरुग्राम और पंचकुला। गुरुग्राम और पंचकुला। पंचकुला में कहां पर? पिंजौर में। दोस्तों अभी हमारे स्टार्ट होते हैं सुपर 71, जो कि हरियाणा से संबंधित प्रमुख व्यक्ति हुए हैं, उनसे संबंधित ये क्वेश्चन आपको बताए जाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले जो प्रमुख व्यक्तियों में हुए हैं वो है श्री उदयभानु हंस जी। कौन है? श्री उदयभानु हंस जी। इनके बारे में जान लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, श्री उदयभानु हंस का जन्म कब हुआ था? 2 अगस्त 1926 को मुजफ्फरगढ़, जो कि वर्तमान पाकिस्तान में है। कहाँ? मुजफ्फरगढ़, पंजाब, वर्तमान पाकिस्तान। कब हुआ था? 1926 में। और ये 26 ही देखिए, 26 फरवरी 2019 को इनकी डेथ हो गई। ओके, क्वेश्चन नंबर 2, श्री उदयभानु हंस जी की मृत्यु कब हुई? 26 फरवरी 2019 को। हिसार के रहने वाले दोस्तों, ये हिसार में आके सेटल हो गए थे। जन्म कहाँ हुआ? पाकिस्तान में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 3, उदयभानु हंस जी को राजकवि का दर्जा कब मिला? 1967 में। उदयभानु हंस जी को राजकवि का दर्जा कब मिला? 1967 में। क्वेश्चन नंबर 4, उदयभानु हंस की प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी है? इनकी प्रमुख रचनाएं दोस्तों हिंदी रुबाइया, भेड़ियों के संग, संत सिपाही, हंस मुक्तावली, देसा में देश हरियाणा, शंख और सहनाई, ये है इनकी प्रमुख रचनाएं। इनमें से देखिए हंस मुक्तावली, देसा में देश हरियाणा और संत सिपाही, ये तीनों के ऊपर क्वेश्चन हरियाणा एग्जाम में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, हरियाणा का रुबाई सम्राट किसे कहा जाता है? उदय भानु हंस जी को। हरियाणा का रुबाई सम्राट कहा जाता है उदय भानु हंस जी को। क्वेश्चन नंबर छः, उदय भानु हंस को साहित्य अकादमी का सूर सम्मान कब मिला? 2006 में। उदय भानु हंस जी को साहित्य अकादमी का सूर सम्मान कब मिला? 2006 में। और दोस्तों साहित्य अकादमी का सबसे बड़ा सम्मान कौन सा है? सूर सम्मान ही है। क्वेश्चन नंबर सात, प्रसिद्ध हास्य अभिनेता सीताराम पांचाल के गुरु का क्या नाम है? भाई ये है उदय भानु हंस जी। किसके गुरु हैं? सीताराम पांचाल के। दोस्तों अगला हमारा जो प्रमुख व्यक्तित्व है वो है सुषमा स्वराज जी। ओके, इनके बारे में जानते हैं। सुषमा स्वराज का जन्म कब हुआ था? 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन को। कहाँ हुआ? अंबाला छावनी में। कब हुआ? 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन को अंबाला छावनी में। क्वेश्चन नंबर नाइन, सुषमा स्वराज के पति का क्या नाम है? स्वराज कौशल। क्या नाम है? Swaraj Kaushal. Question number ten, Sushma Swaraj प्रथम बार विधायक कब बनी? 1977 में। 1977 में, मात्र 25 साल की उम्र में दोस्तों। क्यों? उन्नीस सौ बावन का तो उनका जन्म है, 77 में बन गई, मात्र 25 साल की उम्र में। नेक्स्ट, सबसे कम उम्र की कैबिनेट मंत्री कौन रही? सुषमा स्वराज। देखिए सबसे कम उम्र की कैबिनेट मंत्री बनने वाली सुषमा स्वराज, मात्र 25 साल की उम्र में। क्वेश्चन नंबर 12, सुषमा स्वराज दिल्ली की मुख्यमंत्री कब बनी? उन्नीस सौ अट्ठानवे में। दिल्ली की मुख्यमंत्री बनने वाली कौन? पहली महिला सुषमा स्वराज। कब बनी? उन्नीस सौ अट्ठानवे में। नेक्स्ट, सुषमा स्वराज के पति स्वराज कौशल किस राज्य के राज्यपाल भी रहे हैं? दोस्तों ये रहे हैं मिजोरम के। किसके? मिजोरम के। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, देश की प्रथम महिला विदेश मंत्री कौन बनी? सुषमा स्वराज। कौन बनी? सुषमा स्वराज। कब बनी? 2014 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुषमा स्वराज के नाम पर किस बस स्टैंड का नाम रखा गया है? दोस्तों अंबाला, अंबाला शहर बस स्टैंड का, अंबाला शहर है, देखिए देखिए अंबाला में एक तो कैंट है और दूसरा है सिटी, तो जो अंबाला सिटी है उसके बस स्टैंड का नाम सुषमा स्वराज के जी के नाम पर रखा गया है। 14 फरवरी 2019 को इनका नाम बदल दिया गया था। किसका? अंबाला सिटी बस स्टैंड का नाम 14 फरवरी को। क्यों? 14 फरवरी को सुषमा स्वराज जी का जन्म होता है। नेक्स्ट, सुषमा स्वराज की मृत्यु कब हुई? 6 अगस्त 2019 को। सॉरी, जो क्वेश्चन नंबर 15 है उसका आंसर आप करेंगे 14 फरवरी 2020। 14 फरवरी 2020 को जो अंबाला शहर बस स्टैंड का नाम है वो सुषमा स्वराज जी के नाम पर कर दिया गया था। ठीक है, ओके। क्वेश्चन नंबर 16, सुषमा स्वराज जी की मृत्यु कब हुई? 6 अगस्त 2019 को।
अभी स्टार्ट करते हैं दोस्तों श्री विशंभरनाथ कौशिक जी के बारे में, महत्वपूर्ण हस्ती है हरियाणा की। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह, श्री विशंभरनाथ कौशिक का जन्म हरियाणा के किस जिले में हुआ था? अंबाला कैंट में। अंबाला कैंट में कब हुआ? 1891 में, अठारह सौ इक्यानवे में। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, विशंभरनाथ कौशिक की प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कौन सी रचनाएं? रक्षाबंधन 1913 में, ताई, गल्प मंदिर, चित्रकला, पेरिस की नर्तकी, प्रतिशोध, जीत में हार, खोटा बेटा, सादगी की होली, मणिमाला, कल्लोल, चांद पत्रिका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट 1928 में आई थी, दुबे की चिट्ठियां बहुत ही महत्वपूर्ण, कल्प मंदिर, चित्रशाला, प्रेम प्रतिज्ञ, ये थी दोस्तों इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं। किनकी? श्री विशंभरनाथ कौशिक जी की महत्वपूर्ण रचनाएं। नेक्स्ट, चांद पत्रिका में विशंभरनाथ कौशिक ने किसका वर्णन किया है? दोस्तों ये क्वेश्चन ये लगा लो, दिमाग में सेट कर लेना। 1928 के चांद पत्रिका के फांसी अंक में, कौन से अंक में? फांसी अंक में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राज्य के लोगों की फांसी का वर्णन फांसी अंक में नवंबर 1928 में दिवाली के दिन प्रकाशित हुआ था दोस्तों। ठीक है भाई, 1928 में चांद पत्रिका का प्रकाशन हुआ था, जिसका अंक का क्या नाम था? फांसी अंक। और इसमें राज्य में जो राज्य के लोगों को फांसी दी गई थी चांदनी चौक पर, उसका वर्णन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, प्रमुख उपन्यास माँ और भिखारिणी के रचयिता कौन है? विशंभरनाथ कौशिक जी। प्रमुख उपन्यास माँ और भिखारिणी, इनके रचयिता कौन है? विशंभरनाथ कौशिक जी। क्वेश्चन नंबर 21, श्री विशंभरनाथ कौशिक की मृत्यु कब हुई? 1945 में। कब हुई? 1945 में हुई इनकी मृत्यु। अगले आते हैं दोस्तों गुड़ियानी गांव के महान व्यक्ति कौन? बाल मुकुंद गुप्त जी। बाल मुकुंद गुप्त का जन्म हरियाणा के किस जिले में हुआ था? गुड़ियानी गांव और रेवाड़ी। कब हुआ? 14 नवंबर 1865 को। 14 नवंबर 1865 को गुड़ियानी गांव और रेवाड़ी में इनका जन्म हुआ है। क्वेश्चन नंबर 23, हरियाणा का प्रसिद्ध निबंधकार किसे कहा जाता है? निबंधकार दोस्तों ये कहा जाता है बाल मुकुंद गुप्त को, हरियाणा का प्रसिद्ध निबंधकार। क्वेश्चन नंबर 24, बाल मुकुंद गुप्त की प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी है? इनमें है शिव शंभू का चिट्ठा, कई बार पूछा गया एग्जाम में, 1905 में इसका प्रकाशन हुआ था। शिव शंभू का चिट्ठा, भारत मित्र, हिंदुस्तान, हिंद बंगवासी, हरिदास, खिलौना, बीबी के नाम चिट्ठी, खेल तमाशा आदि। ये क्या है? बाल मुकुंद गुप्त की प्रमुख रचनाएं हुई हैं।
क्वेश्चन नंबर 25, बाल मुकुंद गुप्त के ने कौन कौन से प्रमुख अखबार निकाले थे? देखिए, चुनार, कोहिनूर, भारत प्रताप, भारत मित्र, हिंद बंगवासी। कोहिनूर को कैसे भूल सकते हो? 1989 में। कब आया था? 1989 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, बाल मुकुंद गुप्त ने शिव शंभू का चिट्ठा में किसके शासन पर व्यंग्यपूर्ण आलोचना की है? ये की है दोस्तों मार्ले मिंटो के विरोध में लॉर्ड कर्जन की शासन नीति के खिलाफ। और दोस्तों सभी चिट्ठे और खत सन 1903 से लेकर 1907 के दौरान भारत मित्र में प्रकाशित हुए थे, जिसका संपादन स्वयं बाल मुकुंद गुप्त कर रहे थे। क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा? क्वेश्चन कैसे बनेगा? शिव शंभू का चिट्ठा के रचयिता कौन है, के राइटर कौन है? बाल मुकुंद गुप्त। दूसरा कैसे पूछा जाएगा? शिव शंभू का चिट्ठा के सभी चिट्ठे किसके माध्यम से प्रकाशित हुए थे? भारत मित्र समाचार पत्र के माध्यम से। ओके दोस्तों, क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा कि भारत मित्र का संपादन किसने किया था? बाल मुकुंद गुप्त ने। क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा? भारत मित्र में जो सभी चिट्ठे लिखे गए थे वो कब से कब तक के समय के थे? 1903 से 1907 के दौरान। क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा कि इनका संबंध किसकी शासन नीति के खिलाफ था? यह था दोस्तों मार्ले मिंटो के विरोध में। किसके? मार्ले मिंटो के विरोध में। ऑप्शन में आपको लॉर्ड कर्जन मिलेगा। नो, लॉर्ड कर्जन का शासन था लेकिन मार्ले मिंटो के विरोध में हुआ था। ओके, क्वेश्चन नंबर 27, बाल मुकुंद गुप्त की मृत्यु कब हुई? 15 सितंबर 1960 को। 15 सितंबर 1960 को। नेक्स्ट, और बच्चों सर छोटू राम जी के बारे में रोहतक जिले में आपको पढ़ाया जाएगा, पंडित नेकीराम शर्मा जी के बारे में भिवानी जिले में आपको पढ़ाया जाएगा। यहाँ पर एक बार फिर दोबारा पढ़ा के आपका टाइम वेस्ट नहीं करना है। अभी जानते हैं चौधरी देवीलाल जी के बारे में। क्वेश्चन नंबर 28, चौधरी देवीलाल जी का जन्म कब हुआ? 25 सितंबर 1914 को, चोटाला गांव सिरसा में। क्वेश्चन नंबर 29, चौधरी देवीलाल कितने पढ़े लिखे थे? 10वीं पास थे, मात्र 10वीं पास थे चौधरी देवीलाल जी। क्वेश्चन नंबर 30, चौधरी देवीलाल को किन किन नामों से जाना जाता है? किसानों का मसीहा, ताऊ, जननायक, हरियाणा का जन्मदाता, किंग मेकर, राजनीति के भीष्म पितामह हैं और शेर हरियाणा। इन नामों से जाना जाता है चौधरी देवीलाल जी को। क्वेश्चन नंबर 31, हरियाणा के पहले संसदीय कार्य मंत्री कौन थे? चौधरी देवीलाल जी। हरियाणा के पहले संसदीय कार्य मंत्री कौन थे? चौधरी देवीलाल जी। क्वेश्चन नंबर 32, चौधरी देवीलाल कितनी बार मुख्यमंत्री बने? दोस्तों दो बार, 1977 और सतासी में। कब? 1977 और 87 में।
नेक्स्ट, चौधरी देवीलाल कितनी बार उप प्रधानमंत्री बने? दो बार, 1989 और 1991 में। ओके, उन्नीस सौ नवासी और उन्नीस सौ इक्यानवे में दो बार उप प्रधानमंत्री बने थे। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, चौधरी देवीलाल की समाधि संघर्ष घाट कहां पर है? दोस्तों ये है नई दिल्ली में। चौधरी देवीलाल जी का समाधि स्थल संघर्ष घाट कहां है? न्यू दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में हरियाणा की तरफ से किसने भाग लिया था? चौधरी देवीलाल जी ने। उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में हरियाणा की तरफ से किसने भाग लिया था? चौधरी देवीलाल जी ने। और दोस्तों इस अधिवेशन, इस अधिवेशन को आप कैसे भूल सकते हैं, क्योंकि पहली बार पूर्ण स्वराज की जो मांग की गई थी इसी अधिवेशन में की गई थी दोस्तों। ठीक है, याद रखेंगे। और क्वेश्चन है आपके लिए कमेंट बॉक्स में, जिसका कमेंट करेंगे कि पहली बार कब मध्यरात्रि को झंडा फहराया गया था। ओके, देखते जरा आपका आंसर क्या आता है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, उन्नीस सौ बावन में मुजारा आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था दोस्तों? चौधरी देवीलाल जी ने। क्वेश्चन कैसे बन सकता है? चौधरी देवीलाल जी द्वारा उन्नीस सौ बावन में किस आंदोलन का नेतृत्व किया गया था? मुजारा आंदोलन। ओके, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, चौधरी देवीलाल द्वारा बुढ़ापा पेंशन सौ रुपए कब लागू की गई? उन्नीस सौ सतासी में। बुढ़ापा पेंशन जो कि वर्तमान में ढाई हजार हो चुकी है, कब लागू की गई? उन्नीस सौ सतासी में। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, चौधरी देवीलाल द्वारा ऋण माफी की घोषणा कब की गई? एक साल बाद 1988 में दोस्तों, उन्नीस सौ अठासी में। याद रखना दोनों क्वेश्चन पूछे गए हैं, दोनों क्वेश्चन पूछे गए हैं और इससे अगले वाला तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। लोकराज लोकलाज से चलता है, यह नारा किसने दिया? चौधरी देवीलाल जी ने। चौधरी देवीलाल जी ने दिया था, लोकराज लोकलाज से चलता है। क्वेश्चन नंबर चालीस, चौधरी देवीलाल सबसे पहले जेल कब गए? उन्नीस सौ उनतीस में, मात्र चौदह वर्ष की आयु में, बोस्टन जेल लाहौर में। बोस्टन जेल लाहौर में। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, आपातकाल के दौरान चौधरी देवीलाल को किसके साथ सोहना यानी कि गुरुग्राम की जेल में नजरबंद किया गया था? मोरारजी देसाई जी के साथ दोस्तों। कब? मोरारजी देसाई जी के साथ कब? पिछहत्तर में। वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर बयालीस, कृषि के क्षेत्र में सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? ताऊ देवीलाल पुरस्कार। कृषि के क्षेत्र में सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? ताऊ देवीलाल पुरस्कार। नेक्स्ट है, विश्वनाथ प्रताप सिंह को प्रधानमंत्री किसने बनाया था? दोस्तों ये बनने वाले थे हमारे देवीलाल जी, लेकिन दसवीं पास होने की वजह से इन्होंने कार्यभार किसको सौंप दिया? विश्वनाथ प्रताप सिंह जी को सौंप दिया। और खुद खुद क्या बन गए? उप प्रधानमंत्री। बहुत ग्रेट आदमी थे।
नेक्स्ट, चौधरी देवीलाल स्टेडियम कहाँ है? गुरुग्राम में। लेकिन अगर क्वेश्चन आ जाए चौधरी देवीलाल क्रिकेट स्टेडियम कहाँ है? पंचकुला में। चौधरी देवीलाल स्टेडियम कहाँ है? गुरुग्राम में। और चौधरी देवीलाल क्रिकेट स्टेडियम कहाँ है? पंचकुला में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छियालीस, चौधरी देवीलाल राज्य स्तरीय नवोदय विद्यालय कहाँ है? सिरसा डबवाली में। सिरसा डबवाली में चौधरी देवीलाल राज्य स्तरीय नवोदय विद्यालय। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, चौधरी देवीलाल की मृत्यु कब हुई? 6 अप्रैल 2001 को। 6 अप्रैल 2001 को। अभी आते हैं दोस्तों महत्वपूर्ण हस्ती अयोध्या प्रसाद गोलिये, जिनका संबंध गुरुग्राम से रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 48, अयोध्या प्रसाद गोलिया का संबंध हरियाणा के किस जिले से रहा है? गुरुग्राम से। नेक्स्ट, अयोध्या प्रसाद गोलिया का जन्म कब हुआ था? 1902 में। मृत्यु 1975 में। नेक्स्ट, अयोध्या प्रसाद गोलिया द्वारा लिखी गई प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी है? ये है दोस्तों, जिन खोया तिन पाइया, कुछ मोती कुछ सीप, शेरो शायरी, लो कहानी सुनो, नगम ए हरम, गहरे पानी पैठ, उस्तादाना कलाम और हंसे तो फूल झड़े। बहुत ही जबरदस्त। कौन कौन सी रचनाएं हैं एक बार फिर रिवाइज कर लीजिए। ओके दोस्तों, अब आते हैं हमारे लाला लाजपत राय जी, महत्वपूर्ण हस्ती है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, लाला लाजपत राय का जन्म कब हुआ था? 28 जनवरी 1865 को एक जैन परिवार में हुआ था दोस्तों। किसमें? 28 जनवरी 1865 को एक जैन परिवार में हुआ था। देखिए भाई, हम क्वेश्चन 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 किए जा रहे हैं, बोर नहीं होना है। क्यों नहीं होना है? हमारा मुद्दा क्या है? पढ़ाई है। बोर होने के लिए तो बहुत टाइम पड़ा हुआ है, ठीक है। जब एक बार सफलता मिल जाएगी उसके बाद में टीवी देखते रहना, बच्चों के साथ खुश रहना, बोर होते रहना। ओके, अभी पढ़ाई कर लीजिए, एक बार आप सक्सेस हो जाइए, कोई भी सरकारी नौकरी कम से कम एसआई तो बन ही जाइए, ठीक है। एसआई, ग्राम सचिव, कैनाल पटवारी, पटवारी, पता नहीं कितनी ही वैकेंसी अभी आपके सामने आ रही है। तो सिपाही भी वैकेंसी है, लेकिन कोई भी पद छोटा नहीं होता, छोटा या बड़ा कोई पद नहीं होता। एक बार नौकरी ज्वाइन कर लीजिए, उसके बाद में आगे आप प्रोग्रेस कर ही सकते हैं, आगे आप और पढ़ाई करेंगे और किसी ऊंचे पद के लिए। तो एक बार किसी भी सरकारी नौकरी को पकड़ लो, ठीक है ना, ताकि रिश्ता भी जल्दी हो जाए। ओके, क्वेश्चन नंबर बावन, लाला लाजपत राय को किस नाम से जाना जाता है? पंजाब केसरी के नाम से। किस नाम से? पंजाब केसरी के नाम से। क्वेश्चन नंबर तिरपन, हरियाणा के किस स्थान को लाला लाजपत राय की कर्म भूमि कहा जाता है? हिसार को। हिसार को कहा जाता है लाला लाजपत राय जी की कर्म भूमि। क्वेश्चन नंबर चौवन, लाला लाजपत राय ने किस जगह में वकालत का कार्य किया था? दोस्तों ये क्या था? हिसार एवं रोहतक से। कहाँ से? हिसार और रोहतक से।
55 आधुनिक हिसार के विकास का सूत्रधार किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय जी को। आधुनिक हिसार के विकास का सूत्रधार। क्वेश्चन नंबर छप्पन, हिसार नगरपालिका का प्रथम सचिव किसे बनाया गया था? 1989 में लाला लाजपत राय जी को। किसको? लाला लाजपत राय जी को 1989 में। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, हरियाणा के किस व्यक्ति ने 1888 में कांग्रेस के इलाहाबाद अधिवेशन में हिसार का प्रतिनिधित्व किया था? लाला लाजपत राय जी। अठारह सौ अठासी में कांग्रेस के इलाहाबाद अधिवेशन में किसने प्रतिनिधित्व किया हिसार से? लाला लाजपत राय जी ने। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठावन, कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में अठारह सौ बयानवे में किसने प्रतिनिधित्व किया? लाला लाजपत राय जी ने। क्वेश्चन नंबर उनसठ, उन्नीस सौ सात में लाला लाजपत राय को देश निकाला किसने दिया था? दोस्तों देश निकाला मिला था इनको, ये दिया था डेंजिल एविटसन, जो उस समय के वायसराय, सॉरी डेंजिल इबटसन ने, और उस समय जो वायसराय थे वो थे लॉर्ड मिंटो। ठीक है, Lord Minto. Next, Lord Minto याद आ गया होगा ना, शिव शंभू का चिट्ठा। हाँ जी। क्वेश्चन नंबर साठ, लाला लाजपत राय को किस जगह पर जेल में रखा गया था? म्यांमार में। जेल का नाम Mandalay jail. Okay. Question number इकसठ, लाला लाजपत राय जी किस दल के नेता थे? गरम दल के। गरम दल के नेता थे। गरम दल के नेता में कौन कौन थे? लाल बाल पाल, याद आ गया होगा, very good. Lala Lajpat Rai, Bal Gangadhar Tilak, Vipin Chandra Pal, very good. Question number बासठ, मेरे शरीर पर पड़ी एक एक लाठी ब्रिटिश सरकार के ताबूत में एक एक कील का काम करेगी, ये कथन किसके हैं? लाला लाजपत राय जी के। किसके हैं? लाला लाजपत राय जी के। क्वेश्चन नंबर तिरसठ, लाला लाजपत राय जी की मृत्यु कैसे और कब हुई? दोस्तों सन 1928 में इन्होंने साइमन कमीशन के विरुद्ध एक प्रदर्शन में हिस्सा लिया था, जिसके दौरान हुए लाठीचार्ज में ये बुरी तरह घायल हो गए थे और 17 नवंबर 1928 को इनकी मृत्यु हो गई थी, सिर में लाठी की चोट लगने की वजह से। ओके, 17 नवंबर 1928 को ये शहीद हो गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौंसठ, जो कि पंडित जसराज जी का संबंध है। दोस्तों पंडित जसराज जी से संबंधित क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंसठ, पंडित जसराज का जन्म कहाँ हुआ था? ये हुआ दोस्तों हिसार में। कब हुआ? 28 जनवरी 1930 को। और मृत्यु कब हुई? 17 अगस्त 2020 को। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, पंडित जसराज किस घराने से संबंध रखते थे? मेवाती घराने से। किससे? मेवाती घराना। क्वेश्चन नंबर छियासठ, पंडित जसराज के प्रमुख गुरु कौन थे? ये थे दोस्तों पंडित मनीराम जी।
नेक्स्ट, रसराज पंडित जसराज किसकी रचना है? ये इनकी खुद की रचना है दोस्तों, पंडित जसराज जी की। कौन सी? Rasraj Pandit Jasraj. Okay, question number अड़सठ, मंगल एवं बृहस्पति की कक्षा के बीच पाए गए एक क्षुद्र ग्रह का नाम किसके नाम पर रखा गया है? ये दोस्तों पंडित जसराज जी के नाम पर रखा गया है। और किसने रखा है? नासा ने। किसने? नासा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, अटल बिहारी वाजपेयी पंडित जसराज को किस नाम से पुकारते थे? दोस्तों पंडित जसराज जी को अटल बिहारी वाजपेयी जी रसराज जी के नाम से जानते थे, रसराज जी के नाम से पुकारते थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्तर, पंडित जसराज ने स्कॉलरशिप प्राप्त की थी कहां से? टोरंटो विश्वविद्यालय से। वेरी गुड। और क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है दोस्तों, पंडित जसराज को भारत रत्न कब मिला? दोस्तों इनको जो भारत रत्न मिला 2013 में मिला था। पद्मश्री मिला 1975 में, पद्म भूषण 1990 में और पद्म विभूषण सन 2000 में। इसके अलावा Gangubai Hangal life time achievement award 2016 में मिला था। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आज जो हमने 159 क्वेश्चन किए हैं हरियाणा पुलिस, हरियाणवी फिल्म जगत और हरियाणा से संबंधित प्रमुख व्यक्ति आपको पसंद आए होंगे और ये सारे के सारे हमने कवर किए हैं इस हरियाणा मुस्कान बुक के अंदर से। इसलिए मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि इस पुस्तक को पढ़ने से आपको कभी भी पीडीएफ की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। पीडीएफ बहुत पढ़ ले मेरे भाई, आंखें बहुत ख़राब कर ली, अब ये आंखें ख़राब करने का टाइम नहीं है। जो आपको पढ़ाया जा रहा वही आपको ग्राउंड में मिलेगा। कहाँ ग्राउंड में? किताब में मिलेगा। ओके, तो पढ़िए इसको और आपकी तबीयत खुश ना हो जाए तो मेरा नाम NaveenLamba नहीं। दोस्तों set based new pattern book है, बिल्कुल कौन सी है? Set based new pattern book. अभी तक तो बहुत कहानियाँ सुनी हैं, बहुत कहानी सुनाने वाले आए हैं, अभी कहानी नहीं सुनना मेरे भैया, ठीक है मेरे भाइयों, उनकी कहानी नहीं सुनना है, उनको सुनाना है और फैसला ऑन द स्पॉट करना है। कैसे? सिलेक्शन लेके। और सिलेक्शन कैसे मिलेगा? जब एक एक पॉइंट को बिल्कुल बारीकी से याद किया जाए, और वही हमने एक छोटी सी कोशिश की है इस हरियाणा मुस्कान बुक के माध्यम से। ओके, थैंक यू। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ रहे, आप स्वस्थ रहें, आप खुश रहें, जल्द ही आपको सिलेक्शन मिले और जल्द ही बैंड बाजा भी बजे।